नमस्कार सभी को सभी का मेरी यूट्यूब चैनल रूचक हिंदी ससार में स्वागित है आज हम बिहारी सचसाई की कुछ प्रमुख दूहों की व्याख्या करने वाले है यह भी फरस्ट इयर की पार्ठीक्रम में शामिल किया गया है और यूजी सीड नेट की पार्ठीक्रम में भी इसे रखा गया है किन्तो नेट में इनकी दूहों की कुछ संख्या आधिक है बिहारी सचसाई रीतिकाल की प्रमुख रीती सिद्धिकवी बिहारी की रचना है इसमें 732 संकरी थे यह मुक्तक का भी है इसमें नीती भक्ती और श्रंगार से संबंदी दोहों का संकलन है दोस्तों बिहारी सत्सई रामचरित मानस की उप्रांति सरवाधिक लोगप्रीय रचना रही है और रामचरित मानस की पश्चाद बिहारी सत्सई पर ही सबसे अधिक टीकाई लिखी गई है बिहारी सत्से की सम्मद में कहावी जाता है सत्सेया की दोरी जोन आवक की तीर देखन में छोटी लगे घाव करी गंभीद बिहारी सत्से कावी रचना की अपिक्सित समस्त सत्गुडों का भंडार है उसका भावपक्स जीतना पुस्ट है उतना कलापक्स वैभापूर्ण है बिहारी के दोहों में कलपना शक्ती का अद्भुत जमतकार है उसमें व्यंजिना का अभूत पूरु कोशर वित्यमान है इ से समझने का प्रयास करते हैं मेरी भावबाधा हरू राधा नागरी सोई जातन की जाई परे श्यामु हरिद्दुती होई भावबाधा अर्थात संसार के विख्ण यहाँ पे जाई, श्यामू और हरिद्दुती के तीन तीन अर्थे हैं जाई का अर्थे परचाई और आभा, जाकी और जलक और ठ्यान इसके अतरिक्त श्यामू के तीन अर्थे हैं श्रीक्रिष्न, श्यामवल्णवाली श्रीक्रिष्न और काली रंग का पदार्थर्थात कलमस दुख दरीद्रादी और हरिदुती के भी तीन अर्थे हैं हरी रंगवाला, हराभरा और प्रसन्न वदन इसलिए यहां पिसले सलंकार का प्रियोग हुआ है इस दोहे में महाकवी बिहारी दाशी ने मंगला चरण करते हुए राधा और कृष्ण का अस्मरण किया है और साथ ही अपने कावी के नायक और नायका की जलग भी देती है वे राधिका जी से सांसारिक बाधाओं को दूर करने की प्रार्थना करते है इस दोहे के बिहारी जी ने तीन अर्थ किये है यहाँ पे इनके हम तीन अर्थ जान लेते हैं पहला अर्थिस प्रकार है वही चतुर सुसल स्कृत राधा मेरे सांसारी कश्टों को दूर करे जातन की जाई परे अर्था जिनकी सरीर की आभा पढ़ने से स्यामबर्ण वाले श्रीकृष्ण हरी तोती हुई हरे रंग की आभाया कांती वाले हो जाते हैं अर्थात राधाजी का रंग सुनहरा पीला है श्रीकृष्ण श्याम है उनका वर्ण काला अर्थात नीला है साहित्य में काला और नीला एक ही माने चाते हैं नीले और पीले रंके मेल से हरा बनना लोग प्रिसिद्ध है दूसरा अर्थिस प्रकार है वही नागरी राधा मेरी सांसारी कष्टों का निवारण करे जिनके तन की परचाई या जलक आखों में पढ़ते ही श्रेकृष्ण हरी भरी अर्थात प्रसन वदन हो जाते है तीसरा अर्थिस प्रकार है वही नागरी का राधात पर है चैतुर सुसंस्क्रिप नगर निवासिनी राधा मेरी सांसारी कष्टों एवं दुखों को दूर करे जिसके तन अर्थात रूप का ध्यान पढ़ने से भक्त के हिर्दय की समस्त कालीमा, करमस अर्थात जो दुखदरी द्रादी है इत्यादी तेजीन एवं भयंकरता से रहित हो जाए अर्थात में नस्ट हो जाए इस दो ही में कवी निरादा वल्लब संप्रदाई का जो प्रभावे वसपस दिखलाई पड़ता है जाई, स्यामू और हरिदुती के तीनती नर्थे इसले हाप इसले सलंकार का प्रियोग हुआ है शामू में रूप काती सिउक्ती अलंकार का प्रियोग हुआ है और जेतने भी दोहे आजम पढ़ने वाले है इनमें ब्रजभासा का प्रियोग किया है और दोहाचंद का प्रियोग हुआ है अगला दोहा है सनी कचल चक चक लगन उपच्यो सुदिन सने हुँ क्योनन रपती भै भोगवे लही सुदिसी सभू देह सनी अर्थात, सनिश्चर जो ग्रह है कचल यानि की काजर चक अर्थात, नेत्र आंक, जख यानि मचली लगन यानि की जो रासी जितने काल तक पूर्व च्छती से सम्मिलित रहती है उतने काल तक उस रासी की लगन मानी जाती है सो दिन यानि की अच्छा दिन भोग वे यानि की भोग करना किसी सु अवसर पर नाईका के कजल कलित नेत्रों को देखने से नायक की हिर्दय में इसने ही उत्पन हुआ जिसने उसके सर्वांग पर अधिकार कर लिया उसकी इसी दसा का वर्णन सकी बड़ी चातुरी सी नायक की प्रतिकर के उसको नायका से मिलाना चाती है सकी कहती है कि उस नायका के नेत्रों में लगा कजल अर्थात काजल मानु शनिग्रा है नायका के मीन आकिर्थी वाले नेत्र मानु मीन रासी है इस सुब मुर्थ में इस सौंदरी को देख उत्पन हुआ इसनेह राजा बनकर सारी देहरूपी सुंदर देश पर राज क्यों न करे कहने का भाव है कि नाईका के आखों में काजल है मानु सनी मीन राशी में आ गया है जो तेश के अनुसान मीन रासी में सनी होने पर जैनमिलेनी वाला बालक राजा बनता है इस दसा में उत्पन हुए सनहिका राजे सारी देह रूपी देश पर ही होना चाहिए इस दोही में रूपकलंकार की अभिवेंजना की गई है सुदिन सनी हुआ सुदिन सबू में सौवर्ण की आवरिक्ति से छेकानु प्रासलंकार है और सांगरूपकलंकार का प्रियोग भी किया गया है नीकी दई अनाकनी फिकी परी गुहारी तजीयू मनु तारन बिर्दू बारब भारनु तारी अनाकनी यानिकी अनसोनी फीकी पड़ी गुहारी अर्थात पुकाल यहाँ पे बिर्दोकार थै प्रसंसा या प्रसस्ती से बारक यानिकी एक बार्थी या सर्वता जिसी कह सकते हैं बारनू यानिकी हाथी कहने का तात्परी है कि हे प्रभू आपने तो मेरी प्रार्थना मेरी विंती पर थ्यानी नहीं दिया आनकानी कर दी मेरी पुकार मेरा अंतरना फीका पड़ गया है मुझे तो ऐसा लगता है कि एक बार गज यानि की हाथी का उधार करके आपको तारण हा नाम मिल गया है इसलिए आपने अब अपना तारणी का विरत या सौभाव छोड़ दिया है यहाँ पे जुद्धिती पंक्ती है तज्यो मनु तारण बेदो बारग बारण उतारी में हेतुत प्रिक्ष आलंकार का प्रियोग हुआ है व्यंग के कारण व्यंजना सब्ति का प्रियोग हुआ है गज का प्रियोग हुने से यहाँ पे पोराणी कथा की और संकेत किया गया ह भक्तिरसीवं सांतिरस्का प्रियोग है जोग जुगती सिखे सभी मनु महामुनी मैं चाहत प्रिय अध्वैतिता काननु सीवत नैन जोग जूति अर्थात प्रियतम सहयोग की प्राप्ति योग यानि की जोग जिसे योग कहते हैं योग है क्रिया करने का विधान प्रिय यान की प्रियतम नायक के लिखा गया है और इसका अर्थ है परमात्मा से भी अध्वैत्ता यानि की अभिन्यता काननु यानि कानों को इसका अर्थवन से भी है नैन यानि की नेत्र उचित आचार तथा सैयम रखने वाले अर्थात योगी से नव योवना नायका की नेत्रों की सौंदरी तथा बढ़ाओ को देख कर सकिया उसकी प्रसंसा करती हुए उससे परिहासात्मक तथा उच्छ सहवर्दक वाक्य कहती है अब तेरी नयन रूपी योगी काननु अर्था जो सवर रूपी वन का सेवन करने लगी है मानु मदन चाहती है एवं इनकी सोभा परीज कर नायक सदेव तेरी सामनी उपस्ते तहेगा भाव्या है कि नायका से सकी कह रही है कि ऐसा रगता है कि महामुनी कामदेव ने योग की या प्रिय से संयों की सब विद्या तुझे सिखा दी है इसलिए प्रिय के साथ अध्वैतिता जिस प्रकारी सीमूनी भगवान से अध्वैतिता सथापित करने के लिए कानन में अर्थात वन में जाकर योग साधना करती है वैसे ही ये आखी कानों का सीवन कर रही है यहाँपे कवीने नव्यों अना मुगदा नायका का चित्रन किया है योग अध्वैतिता तथा कानन दो-दो अर्थे इसलिए यहां पिश्ली सलंकार का प्रियोग किया गया है अजो तर्योना ही रहियो श्रुती सेवत इक्रंग नाग बास पेसुरी लहियो बसी मुकुतनू के सग अजो यानि की आस तक भी तर्योना यानि की अधोवर्ती कर्ण भूशन जे कहते है श्रुती यानि की वेत की श्रुती कान भी इसका अर्थ है इक्रंग यानि की एक्रिती पर अविचिन रूप से नाग बास यानि की स्वर्ग में निवास नासिका का निवास भी से कह सकते है बेसरी यानि की नासिका में पहना जाने वाला भूशन विसेज मुकुतनू यानि कि मुक्त सज्जन इस दोहे में सत्संग की प्रसंसा करते हुए कभी बिहारी ने इसकार्थे दो भागों में सपस्ट किया है एक आभूसर्ण की पक्स में एक धार्मिक पक्स में सरवर्थम आभूसर के पक्स में हम इस कार्थ देख लेते हैं कभी कहते हैं कि अनन्य भावसी कान का सेवन करने वाला या आभूसर अभी दर्योना ही कहलाता है जबकि मोतियों के संग निवास करके बेसर यानि की नाक में पहना जाने वाला भूसर नासिका में अपना निवास बना लेता है अर्थात उच्छपत को प्राप्त कर लेता है धार्मिक पक्स में अगर इसका अर्थ दिखा जाए तो अननिभाव से वेदों का सेवन अर्था श्रमण करने वाला व्यक्ति अब तक भी नहीं तर पाया उसका उधार नहीं हुआ जबकि जीवन मुक्त लोगों य चुद्र व्यक्तियों को भी स्वर्ग में निवासिस्थान प्राप्त हो गया है कहने का तात्परिया है कि यहां पे शमण यानी की वेदों को सुनने वालों पर व्यंग किया गया है और वो कहते हैं कि वो वेदों को सुनने से अभी तक नहीं तर पाए किन्तु जो छोटे स चोटा व्यक्ति है चूतर मनुश्य है वह धर्मात्माओं के साथ रहनी से स्वर्ग को प्राप्त कर पाया है अर्थात यहां पर सत्संग की उत्कृष्टिता बताई गई है सले सलंकार की सुंदर अभी व्यक्ति हुई है और ब्रजभाशा और दूहचंद का प्रियोग है गिन्यदाने की मना करते हैं रीजते हैं खीजत यानी खीसते हैं मिलत मिलते हैं खीलत यानी प्रसंद होतें लजया त यानी लक्चित होतें भरी भावन लोगों से भरेवे भवन में नैननुयाने नेत्रों से इसमें कभी ने नायक और नायका का चित्रण किया है कि नायक और नायका लोगों से भरेवे भवन में मुझ से कुछ न बोलकर अपनी हाव भाव से अपनी भावनाव को व्यक्त करते हैं कभी वे आखों से बात करते हैं तो कभी असमती करती प्रतीत होते हैं कभी खीशते हैं कभी मिलते हैं तो कभी प्रसंद होते हैं कभी लजाते हुए दिखाई देते हैं ये सारे भाव और क्रियाएं लोगों से भरेवे भवन में अपने नीत्रों से करते हैं अर्थात भी अपने मन के भाव को नीत्रों से प् अपने मनुभाव को व्यक्त करते हैं यहाँ पे सायोकसरंगार का वर्णन है अनुप्रास का भी चमतकार कहत नटत रिजत खिचत में लत लच्यात में दिखलाई पड़ता है अगला दोहा है पाई महावर उदैन कुनाईनी मेठी आई फिरी फिरी जानी महावरी एड़ी मिर्थी जाए महावरी यानी की महावर की गाड़ी रंग में भीगी हुई रूई की गोली नाइका की सक्खिया नाइन का परिहास करती हुई नाइका की एड़े की नाल रंगी प्रसंसा करती हुई कहती है कि नाइक यानि नाइका के पैरों में महावल लगाने के लिए पास आकर बैठी जो नाइन है वहाँ नाइका की एडी को महावर की गोली समझकर उसी मीड़ मीड़ कर रंग निकालने की कूसिस करने लगी भाव्य है कि जो नाइका है उसकी एडी का रंग ऐसा लाल है कि उसमें तथा महावर की गोली में कुछ भेत प्रतीत नहीं होता अर्था तो आपी ब्रह्म होता है कि यहाँ एल्डी है या महलवई इसलिए आपी ब्छांटि मान लंकार का प्रियूग किया गया है अथा वह एल्डी को महावर की गोली समझ कर मिटती जाती है एक बार इसका अर्थ और चान लेती है नाईका की एडी का रंग इतना अधिकलाल है कि उसको तथा उसकी एडी में तथा महावर की गोली में नाईका की सकी को कोई भीद नहीं जान पड़ता अतब्रहम के कारण वह एडी को महावर की गोली समझकर मेरती जाती है उसे मसलती जाती है यहाँ पे फिरी फिरी में पूनरुकति प्रकासे यां वीपसा अलंकार का प्रयोग किया गया है नाई का अत्यन्त को मलांगी है यहां बस्तु व्यंक का विशय है नहीं परागू नहीं मधुर मधू नहीं विकासु इतिकाल अली कली हीसों बध्यों आगे कौन हवाल विकासो अर्थात के लावर जो पूर्णरूप से विक्सित हो गई होती है उसके विस्षय में कहा गया है हवाल यानी की तशा इसमें मिर्जा राजा जैसिंग को अपनी नवोडा अविस्करानी की प्रेम में पढ़ जाने पर राजसासन की और से उदासीन हो जाने पर कवी द्वारा अन्युक्ति के माध्यम से समझाया गया है यहाँ पर अन्युक्ति अलंकार का प्रियोग किया गया है इस दोहे में भ्रहमर के ब्यासी मुगदा सक्त नायक को शिक्षा देती वी कहा गया है कि इसमें न तो अभी पराग अर्थात पुस्पुरज अर्थात जवानी की रंगत है न मधूर मधू न मीठा मकरंद अर्था सरस्ता है और नहीं पूरी तरसिया खिली हुई है अर्थात योवन के कारणंगों का स्वाभाविक्विकास नहीं हुआ है ही भ्रमर तो अभी से इस कली से इस तरह बत गया है जब यह पूर्ण योवन प्राप्त करके कली से फूर रूपे परिड़त हो जाएगी तब तुम्हारे क्या दसा होगी उमीद करती हूँ सभी को इनकी व्याक्या समझा रही होगी अगला दोहा दिखती है मंगल विंदो सुरंगो मुखु ससी केसरी आड़ गुरु एक नारी लही संगु रस्मै की लोजन जगर इसमें कवीनिश रंगार विलास का सुन्दर वर्णन किया है मंगल यानि की कल्यार कारी है और नक्षत्र से इनका तातपरी है इसके त्रिक्त सुरंगो यानि की लाल आड यानि की आड़ा दिलक गुरु यानि की ब्रहसपती नारी यानि की इस्त्री रासी और रस्मै यानि की प्रेममै यहाँ पे नायक ने नायका को सुन्दर अभुसिडों से सुसजित देख लिया है और उसके मन में उसके प्रती प्रेम चागरित हो जाता है वह उसकी सकी सकी से उसकी चमतकारिक रूप सोभा कावर्णन करता हुआ कहता है कभी बिहारी कहते हैं कि एक अत्यंत सुंदर नाइका ने अपने उन्नत मस्तक पर सुंदर लाल बिंदी रूपी मंगर मुख रूपी चंद्रमा और केसर का पीला आडा तिलक रूपी ब्रहस्पती को एक साधारण कर रखा है अर्थात मंगल चंद्र और ब्रहस्पती इन तीनों नक्षत्रों को एक ही नारी निग्रहण कर रखा है एक नारी लही संगू ऐसा माना जाता है कि जब ये तीनों नक्षत्र कन्यारासी में प्रुविस कर जाते हैं तो आनंद में वाता वरण बन जाता है अथा उस नारी को देखकर एक नायक उसकी सकी सकी से कहता है कि तुम्हारी सकी को देखकर मेरी आँखों का संसार आनंद में हो गया है रसमय की अलोचन जगत अर्थात चाद जैसे मुखड़े पे मंगल जैसे लाल बिंदिया और पीला ब्रहस्पती जैसा आड़ा दिलगते कर मेरी आखे प्रेम मैं हो गई है यहाँ पे नाईका की मुख सौंधरी में मंगल यानि की लाल ब्रहस्पती यानि की पीला और चंद्रमा यानि की गूरापन समाहित किया गया है जोतिस विज्ञान की दृष्टी से यहाँ पे मंगल गुरु और चंद्र एक साथ जब कन्यारासी में प्रिविस करती है तो पिर्थबी पर जल वरसर्ड होता है नाई का रूपी कन्यारासी में मंगल गुरु और चंद्र नक्षत्र को समाहित देखकर नायक की आँखी रूपी संसार में प्रेम रूपी जल की वरसा होने नकी है जोति सेवं गरह विश्य अग्यान का पोत्पी होता है अगला दोहस प्रकार है दीरक सास नले हूँ दुख सुक साई न भूली दई दई क्यों करतू है दई दई सुक भूली दीरक यानि की लंबी सास यानि की स्वास साई यानि की साई इस्वर दई यानि की देव दई यानि की दिया है कहने का तात्पड़ी है दुख में लंबी सास न लो और सुख में इस्वर को मत भूलो दैव दैव क्यों पुकारती हूँ दैव इस्वर ने चूदिया है उसे कबूल यानि कि मंजूर करो एक बार ओर देखले थे इस कर्त दीरक सास न लिए यानि की दीरक सास मत लो लंबी सास मत लो सुक साई न भूली सुक में इस्वर को मत भूलो दैव दैव क्यों पुकारते हो दैव दैव सुक को भूली अर्थात उसे कबूल करो जो इस्वर ने तुम्हे दिया है उसे मंजूर करो आज की हमारी प्रमुक दोहों की व्याख्या हम अगली वीडियो में करेंगे अगर आपको उसकी व्याख्या समझाई हो वीडियो अची लगी हो तो इससे जरू लाइक और सब्सक्राइब करें मिलते हैं अगली वीडियो में धन्यवाद